एंड बहुत जनों को यह भी लगता है कि SOS और SM के बीप में actual winner था 30 की What is up you all this side miraj and मैं हाजिरू एक नया reaction लेकर कल जब मैं चिर्गे का reaction कर रही थी नजरिया ए नादिक तभी मैं बोल नहीं थी की भाई what a great time to be alive क्योंकि चेन के और SOS ने again साथ ही drop किया I mean at the same time तो SOS का नया गाना वजा आ चुका है production में 30 की एंड बहुत जनों को इस गाने का link नहीं मिल रहा था कल मैं जब वेडियो में बोल नहीं थी because यह SOS के चैनल से नहीं आया यह आया है 30 की के चैनल से तो भाई कश्मीडी hip hop scene बहुत ही से यादा underdated और unrepresented रह चुका है तो thanks to the beef की अभी लोग बहुत ज़्यादा SOS को and कई हद तक AMR को भी सुन रहे है तो यह बाकी बाते बात पहले गाना चेक आउट करते हैं official audio है so let's go sad melancholygency यहान ने कोई हले तेले तेरा चानी तू और मैं मुसाफिरिया कुछ बलके खाली लोगों की बाते मुझको देती है रानी मैं क्यूं ही करूँ एहतराम या कातिर्दारी फुरानी बाते पर सकम ताजा अभी भी यादा अभी भी पसंद मुझे सादा उचा चुका है पर करके मुझको एक और वादा मैं जिन्दा उस अमीद में सारी राते बिताता sleeping pills लेनी पड़ती अब सोने के लिए हूँ मेरे खौब होगा खौब फिर राता खोने के लिए म्यूजिक में पीस लिख मुआ के बिक खोने के लिए मैला इलाज बचाते मुझको रोने के लिए मलाल तुम से रूबरू न कर पाया मैं जाहर मेरे कमरे की हालात ऐसे जैसे की में उसमें महेंगी एक तस्वीर जो आपकी है शायद कबसे देखा नहीं आए ना कर से ना निकले बाएर अब कलम करे बाते का कर से हर शिकायर मुझे मरम दे दे आके मैं तेरा ही किफायर मैं सुन पड़ा कबसे हमें नहीं हितायर और आपकी अवार क्योंके होल्ड़ान होल्ड़ान भाई यह गाना बहुत ज्यादा है कोई फ्लेक्स भाही बाते नहीं चल रहे है इसलिए गाना इथिंग मिलनकॉली म्यूजिक के साथ स्टार्ट हुआ यानिकी सैद म्यूजिक है भी म्यूजिक हो होता है अपनी माशुका को कितना अच्छे से वो डिस्क्राइब कर रहा है कि कमरे का हाल बया कर रहा है कमरे में कितनी सस्ती चीज़े पड़ी है बट उस सब के बीच में एक ही महगी चीज़े पड़ी है वो है आपकी तस्बीर कैसे सिंदगी को जीए हम सिंदगी बुलागे पेजेनी से नीम नहीं आती है रात को जागता रहता हूँ सोचता रहता हूँ और दिमाग मुझसे एक कहता रहता है लड़ता रहता है हमेशा तंग दिल संग दिल उसका पुर्सिया है मर रहा वो उससे ना बोश तूने क्या जिया बदबग बजा कम वक्त क्यों तू कम सर्फ तू आ हर तर्फ क्या तेगी मौसे की और कैसे चलेगा तेरा गर सब कमा रहे और तूने क्या लाई है कभी रोटी अपने गर पर तेरे पाई बोलर है तू शायर नहीं शायरी करना पंकर तेरे मुटके का पानी नीचे चाहे तू डाले कंकर यूंकि कवे में प्यास नहीं भोक नहीं सरा सा हंगर बने शेहर सारे महस तू एक बेड़ बला इस जंगल कितने आये गए मरे जिनको आना था अवल तेरी किसी से लड़ना कहीं अदूरा ना रहे तेरा यहीं सफर मरने से पहले कुछ असर तो कर कहीं अदूरा ना रहे तेरा यहीं सफर बहुत अलग काना है भाई बहुत ही रो लाइन और हेवी बार्स थे विद इंटेंस म्यूजिक इस नौट यूर इउजूर रेगुलर लिसेन कि तुम जा रहे हो घूम रहे हो तुम यह गाना सुने तुम्हें लाइट फील होने लगा या तुम्हें अच्छा पीन होने लगा इस रियली हैवी चो ने बहुत ही रो है और अन्फिल्टर टाइप का है स्ट्रागल की बात है हुई है और थर्टी की का प्रोडाक्शन इस लाइक वो जो हेवी इंटेंस वो एकदम घुटने वाला जो बीट है ना वो बहुत अच्छा जा रहा है लिरिक्स के साथ और याट इस रखा गया है गाने को वो इंटेंस टाच देने के लिए तुम रियक्शन में नोटीस कर सकते हो मैं ज्यादा तर गाना सुन रही थी आंख बंद करके बिकॉस इस नॉट अबाउट एक्स्प्लेनिंग या फिर वाइबिंग इस मोर अबाउट अंडर्स्टेंग और फीलिंग दा लिरिक्स और दो बंदे मेंस्ट्रीम मेंट्रियलिस्टिक र्याप से हटके कुछ ट्राई कर रहे हैं मेंस्ट्रीम स्टेंट को छोड़के और विद इस कॉंसिस्टेंसी तो भाई बहुत अलग गाना था इस लाइक नोट अरेगूलर लिसन इट विल लाइक लिव यू विद अहवी हाट that was the reaction कैसे लगा तुमारे का opinion है तुमारे का thoughts है मुझे बताओ comments में and yeah I will see you in my next video तब तक के लिए bye